Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Hotspot Study. I am Moin Zarun. I welcome you all on Hotspot Study and hope कि आप तमाम लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दिया है। अगर नहीं किया है, जो लोग नए हैं चैनल पे प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और जितनी भी वीडियोस हम लोग बना के भेजते हैं आप लोग उनको शेयर किया करें, लाइक किया करें, कमेंट किया करें, because the more you share the more we will make content for you. Okay, so आज हम लोग BA HONS URDU JMI 2016 का इंट्रेंस पेपर हल कराने जा रहे हैं। इससे पहले हम लोग 2021, 20, 19, 18 और 17 पाँच सालों का करा चुके हैं। अगर आप लोगों ने उन पेपर्स की वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे जो सेक्शन है BA HONS URDU का उसको सिलेक्ट करिए, उसके बाद वीडियोस को खुद देखिए और दूसरों तक शेयर कीजिए, ठीक, because helping is our method. और जितनी ज़्यादा हम लोगों की हेल्प करते हैं उतनी ज़्यादा हमारी अल्लाह रब्बुल आलमीन मदद करता है। So let's start the video. So पहला क्वेश्चन इसके अंदर ये है कि सज्जाद ज़हीर की तसनीफ़ है। सज्जाद ज़हीर की जो तसनीफ़ है वो रोशनाई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सज्जाद ज़हीर जो तरक्की पसंद तहरीक के बानी हैं। तरक्की पसंद तहरीक आप तमाम लोग जानते हैं कि 1936 में इसकी बुनियाद पड़ी थी और सज्जाद ज़हीर तरक्की पसंद तहरीक के बानी तस्लीम किए जाते हैं और इनकी जो तसनीफ़ है इन चारों ऑप्शंस में से वो रोशनाई है। सो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए, रोशनाई। इसके अलावा सज्जाद ज़हीर की और भी मशहूर किताबें हैं जैसे ज़िक्र हाफिज़ है, अंगारे है, लंदन की एक रात है, रूह अदब मगरिबी बंगाल। सो, जितनी भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को दूंगा उसको आप लोग अपने नोट्स में शामिल कर लीजिएगा, उसको अपनी कॉपीज़ में लिख लीजिएगा, सो that इस तरह की चीज़ें जब आप बाद में पेपर्स का मुताला करें या वीडियोस देखें तो आपके माइंड में दोबारा से आ जाएँ। सो सज्जाद ज़हीर की बकिया जो किताबें हैं उनमें ज़िक्र हाफिज़ का नाम आता है, अंगारे का नाम आता है, लंदन की एक रात और रूह अदब मगरिबी बंगाल। उसके बाद सवाल नंबर दो, एक चादर मैली सी के मुसन्निफ़ हैं। सो एक चादर मैली सी ये जो किताब है इसके मुसन्निफ़ हैं Rajendra Singh Bedi. So right option हमारे पास हो जाएगा बी। देखिए राजेंद्र सिंह बेदी जो अफसाने के लिए मशहूर हैं, सो इनकी और भी मशहूर किताबें हैं, जैसे मैं आपको छः सात किताबें बतलाऊंगा। पहला नाम अपने दुख मुझे दे दो, ये किताब I think Jamia के पेपर्स में हर साल एग्ज़ाम में पूछी जाती है कि अपने दुख मुझे दे दो ये किताब, इस किताब के राइटर कौन है, इस किताब के मुसन्निफ़ कौन है। दूसरी जो किताब है राजेंद्र सिंह बेदी की वो है एक चादर मैली सी। तीसरी जो किताब है वो है दाना वदाम और चौथी किताब है सात खेल। पांचवी किताब है करम कोट, छठी किताब है मेहमान, सातवीं है कोख जली, आठवीं है हाथ हमारे कलम हुए। सो ये आठ किताबें ये मशहूर और फेमस किताबें हैं डॉक्टर राजेंद्र सिंह बेदी की। एक बार मैं और रिपीट कर देता हूँ, अपने दुख मुझे दे दो, एक चादर मैली सी, दाना वदाम, सात खेल, करम कोट, मेहमान, कोख जली, हाथ हमारे कलम हुए।
उसके बाद अगला यहाँ पे सवाल है, गालिब का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? सो गालिब का इंतकाल अठारह सौ उनहत्तर दिल्ली में होता है और गालिब की जो पैदाइश है वो आगरा के अंदर सत्रह सौ सत्तानवे में होती है। आगरा जिसको हम लोग पहले ज़माने में अकबराबाद के नाम से जानते थे। सो अकबराबाद में गालिब की पैदाइश होती है सत्रह सौ सत्तानवे में, जिसको हम लोग आजकल मौजूदा दौर में आगरा कहते हैं। सो गालिब सत्रह सौ सत्तानवे आगरा में पैदा हुए और अठारह सौ उनहत्तर दिल्ली में इनकी वफ़ात होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, मीर हसन की मसनवी के नाम बताइए। तो मीर हसन की जो मसनवी है वो सहरुल बयान है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा डी। उसके बाद सवाल नंबर पाँच, शेर में काफ़िया किस मकाम पर आता है? सो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है कि शेर में शेर में काफ़िया किस मकाम पर आता है। तो शेर में जो काफ़िया आता है वो रदीफ़ से पहले आता है। तो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी, रदीफ़ से पहले। ठीक, देखिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो गज़ल के अंदर मतलब आती हैं, जैसे उनमें मतलब आप देखें तो मतला है, ठीक है, मतला आता है, मक्ता आता है, ठीक, मक्ते के अलावा काफ़िया आता है, रदीफ़ आता है। तो इन तमाम चीज़ों की मैं आपके सामने तारीफ़ कर देता हूँ सो that आप लोगों के जहन में क्लियर हो जाए कि रदीफ़ क्या होता है, मतला क्या होता है, मक्ता क्या होता है। सो आइए मतला से स्टार्ट करते हैं। तो गज़ल या कसीदे का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे हम काफ़िया और हम रदीफ़ हों, मतला कहलाता है। ठीक, अगर किसी गज़ल में दूसरा मतला भी हो तो उसे हुस्न मतला या ज़ेब मतला कहते हैं। और अगर आपको मिसाल देना हो तो आप मिसाल दे सकते हैं, जैसे ज़िंदगी है तो बहरहाल बसर भी होगी, शाम आती है तो आए सहर भी होगी। सो मतला गज़ल या कसीदे का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे हम काफ़िया और हम रदीफ़ हों, मतला कहलाता है। उसके बाद मक्ता है। मक्ता किसे कहते हैं? गज़ल या कसीदे का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस बयान करता है, मक्ता कहलाता है। ठीक, आप अगर मिसाल देना चाहें तो सिंपल है, दे सकते हैं। मसलन हम उसे मुंह से बुरा तो नहीं कहते कि फ़िराक दोस्त तेरा है मगर आदमी अच्छा भी नहीं। तो यहाँ पे जो फ़िराक गोरखपुरी का नाम आया हुआ है तो शायर ने अपना इसमें तखल्लुस बयान किया है और ये गज़ल का आखिरी शेर है फ़िराक गोरखपुरी का। सो आप सिंपल ही कह सकते हैं कि ये मक्ता है कि गज़ल या कसीदे का वो शेर, वो आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस बयान करे, वो मक्ता कहलाता है। उसके बाद थर्ड नंबर पे आता है काफ़िया। काफ़िया किसे कहते हैं? वो हम वज़न और हम आवाज़ अल्फाज जो किसी शेर के आखिर में रदीफ़ से पहले आते हैं, काफ़िया कहलाते हैं। मिसाल के तौर पे आपको इस तरह के अल्फाज देखने को मिलेंगे, जैसे परवाना, अफसाना, आना जाना, पाना, शाम, काम वगैरह। सो अगर मिसाल देना हो शेर के ज़रिए तो सिंपल आप दे सकते हैं कि अव्वल शब वो बज़्म की रौनक शम्मा भी थी, परवाना भी, रात के आखिर होके ख़त्म था ये अफसाना भी। तो इस शेर के अंदर जो वर्ड्स आए हुए हैं परवाना और अफसाना, इनको मतलब काफ़िया कहा जाता है, ठीक। उसके बाद लास्ट में एक रदीफ़ आता है, तो रदीफ़ किसे कहते हैं? वो मुस्तकिल कलिमा या कलिमात जो अशार के आखिर में बार बार आते हैं रदीफ़ कहलाते हैं, ठीक। सो रदीफ़ और काफ़िये में फ़र्क ये है कि रदीफ़ जो अल्फाज हैं, जो रदीफ़ के जो अल्फाज हैं या रदीफ़ के जो कलमात हैं वो अशार के आखिर में सबसे आखिर में आएंगे, ठीक है। किसी भी शेर में सबसे आखिर में जो कलमात आएंगे उनको रदीफ़ कहा जाएगा। और रदीफ़ से पहले जो भी कलमात होंगे, परवाना है, अफसाना है, आना जाना या से या आसमां या बोता, तो इनको हम लोग मतलब काफ़िया कहते हैं, ठीक। ओके, उसके बाद अगला सवाल है सवाल नंबर छः, रज्ज़ किस सिन्फ़ के अज्ज़ाए तरकीबी में शामिल है? तो रज्ज़ मरसिया के अज्ज़ाए तरकीबी में है, जिसमें चेहरा भी आता है, सरापा भी आता है, ठीक है। सो रज्ज़ मरसिया का जुज़ है। उसके बाद सातवां सवाल, मीर तकी मीर के हम असर शायर का नाम बताइए। देखिए इसमें चार शोरा के नाम लिखे हुए हैं और इन चारों शोरा का ताल्लुक़ दबिस्तान दिल्ली से है, ठीक। सो मीर की जो पैदाइश है, अब इसमें हम लोगों को मतलब थोड़ा सा कन्फ्यूज़न वाला ये सवाल है, तो हम इसमें मतलब सबसे पहले मीर की पैदाइश देखेंगे और उनकी वफ़ात देखेंगे, बकिया चारों शोरा की वफ़ात देखेंगे और उनकी ता, उनकी तारीख़ पैदाइश भी देखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि मीर के एक्चुअल में असल में हम असर शायर कौन से होते हैं, ठीक। सो आइए पहले देखते हैं कि मीर की पैदाइश कब हुई थी। सो मीर की पैदाइश हुई थी आगरा के अंदर 1723 ईस्वी में, आप लोग लिखते रहिएगा, ठीक। सो मीर की पैदाइश हुई आगरा के अंदर 1723 ईस्वी में और लखनऊ में इनकी वफ़ात होती है 1810 के अंदर, ठीक। उसके बाद पहला यहाँ पे जो ऑप्शन है ज़ौक़। ज़ौक़ की पैदाइश होती है 1790 दिल्ली के अंदर और अठारह सौ चौवन दिल्ली के अंदर इनकी वफ़ात होती है। उसके बाद अगला यहाँ पे जो ऑप्शन है बी गालिब। गालिब की पैदाइश सत्रह सौ सत्तानवे आगरा में होती है और अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी दिल्ली में इनकी वफ़ात होती है। उसके बाद तीसरा ऑप्शन हमारे पास है सौदा। सौदा की पैदाइश होती है सत्रह सौ तेरह में और मुग़लिया सल्तनत में इनकी पैदाइश हुई और सत्रह सौ इक्यासी लखनऊ में इनकी वफ़ात होती है। फिर चौथा नेम है मोमिन। मोमिन की पैदाइश 1800 ईस्वी दिल्ली में हुई और अठारह सौ इक्यावन ईस्वी दिल्ली में ये वफ़ात पा जाते हैं, ठीक। सो अगर हम ज़्यादा करीना क़यास देखें कि मीर के हमअसर शायर कौन से होंगे जिन्होंने मीर के साथ ज़िंदगी ज़्यादातर ज़िंदगी गुजारी है, तो इनमें अगर आप पैदाइश और वफ़ात के एतबार से जाएंगे तो आपको सौदा का नाम मिलेगा, क्योंकि मीर की पैदाइश 1723 की है और सौदा की 1713 की है, तो 10 साल का पैदाइश में फ़र्क है। आ, उसके बाद लखनऊ में सौदा की वफ़ात होती है सत्रह सौ इक्यासी में और लखनऊ के अंदर ही आ, मीर की वफ़ात होती है 1810 में, ठीक। सो कुल मिला के अगर आप देखें तो सौदा मीर के हमअसर शायर होते हैं, क्योंकि जब दबिस्तान दिल्ली उजड़ गई थी तो उसके बाद दिल्ली के जितने भी शोरा थे, चाहे वो मतलब मीर हों या सौदा हों या मोमिन हों, ठीक है, तो ये तमाम या मुसहफ़ी हों या आतिश हों या जुर्अत हों या इंशा हों, ये तमाम के तमाम लोग दिल्ली से मुंतकिल होके लखनऊ आ गए थे और लखनऊ के अंदर इन्होंने उर्दू ज़बान की तरक्की में एक अहम रोल निभाया था। तो यहाँ पे मतलब सौदा ज़्यादा करीना क़यास है और ज़्यादा मतलब अगलब सौदा ही है। सो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी, सौदा। उसके बाद आठवां सवाल, शुआए उम्मीद किसकी नज़्म है? सो शुआए उम्मीद जो नज़्म है वो अल्लामा इकबाल की नज़्म है। देखिए अल्लामा इकबाल की बहुत सारी फ़ेमस नज़में हैं जो एग्ज़ाम के अंदर पूछी जाती हैं। सो इनमें जो मतलब most asked poems in competitive exam, so मैं आप लोगों को एक बार काउंट करा देता हूँ सो that आप लोगों के माइंड में सारी नज़में बैठ जाएँ। पहले नंबर पे है शिकवा, दूसरे पे है जवाब शिकवा, तीसरे पे है एक आरज़ू, चौथे नंबर पे है तराना हिंदी, पाँचवें पे है बच्चे की दुआ और छठे पे है जावेद नामा और जावेद के नाम, और सातवीं है तुलुए इस्लाम, फिर है हिंदुस्तानी बच्चों का कौमी गीत, फिर है परिंदे की फ़रियाद, फिर है जिब्राइल ओ इबलीस, फिर है मस्जिद क़ुर्तुबा, फिर है नया शवाला, फिर है एक मकड़ा और मक्खी। तो इतनी सारी फेमस नज़में हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में पूछी जाती हैं। उसके बाद सवाल नंबर नौ, आतिश का पूरा नाम क्या है? सो आतिश का पूरा नाम है ख्वाजा हैदर अली। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद दसवां जो सवाल है हमारे पास, उर्दू मुअल्ला मजमुआ है। सो उर्दू मुअल्ला ये मजमुआ है ख़ुतूत का, चाहे ऊद हिंदी हो या उर्दू मुअल्ला हो, ये दोनों मजमुए गालिब के लिखे हुए हैं, ख़ुतूत के ये मजमुए हैं, ठीक। उसके बाद ग्यारहवां सवाल, नज़्म एक लड़का के मुसन्निफ़ हैं। तो एक लड़का जो नज़्म है वो अख्तरुल ईमान ने लिखी है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। उसके बाद सवाल नंबर बारह, रघुपति सहाय के शायर का नाम है। सो रघुपति सहाय ये नाम है फ़िराक गोरखपुरी का। उसके बाद तेरहवां सवाल, तरक्की पसंद तहरीक की इब्तिदा कब हुई? तो 1936 के अंदर तरक्की पसंद तहरीक की इब्तिदा होती है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। उसके बाद चौदहवां सवाल, नीरंग ख़याल के मुसन्निफ़ का नाम क्या है? तो मोहम्मद हुसैन आज़ाद इसके मुसन्निफ़ हैं। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए, मोहम्मद हुसैन आज़ाद। देखिए नीरंग ख़याल हो या इनकी और जो किताब है आब हयात, ये दोनों किताबें आब हयात और नीरंग ख़याल, ये दोनों किताबें जामिया बी ऑनर्स उर्दू के एग्ज़ाम में बार बार पूछी जाती हैं। इसी वजह से मैं बार बार मतलब बच्चों से कहता हूँ, चाहे जो बच्चे हमारे यहाँ कोचिंग का पार्ट हैं, बी ऑनर्स उर्दू की कोचिंग ले रहे हैं, या जो बच्चे मतलब यूट्यूब वगैरह पे या एडिशनल मदद ले, लेते रहते हैं व्हाट्सएप वगैरह पे मुझसे, मैं उन बच्चों से हमेशा ये कहता हूँ कि आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करें, या बी ऑनर्स उर्दू की करें या बी ऑनर्स अरबिक की करें, तो उसमें आप 20 से 25 बार कम अज़ कम जो पुराने पेपर्स हैं उनको सॉल्व करके जाएं, और 10 से 12 बार ये जो वीडियोज़ हम लोग बना के आप लोगों को दे रहे हैं इनको देख के जाएं, उनको रिवाइज़ करके जाएं। Because जो ओल्ड पेपर्स हैं जो वो बैकबोन माने जाते हैं, उनको रीढ़ की हड्डी कहा जाता है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए।
उसके बाद पंद्रहवा सवाल है हमारे पास, नज़ीर अकबर आबादी कब और कहाँ पैदा हुए? सो नज़ीर अकबर आबादी की पैदाइश होती है 1740 दिल्ली के अंदर, इनकी पैदाइश होती है 1740 दिल्ली के अंदर। सो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। उसके बाद अगला सवाल है, इब्न मरियम हुआ करे कोई, मेरी दुख की दवा करे कोई। आ, इस शेर में कौन सी सनात है? इस शेर में तलमी सनात इस्तेमाल की गई है। सो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद सत्तरवां सवाल, मुंशी प्रेमचंद कब पैदा हुए? सो मुंशी प्रेमचंद पैदा हुए 1880 के अंदर। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी। उसके बाद अठारहवां सवाल, मोहम्मद अली जौहर कौन सा अखबार निकालते थे? सो मोहम्मद अली जौहर हमदर्द नामी अखबार निकालते थे। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा डी। उसके बाद उन्नीसवां सवाल, ड्रामा खाना जंगी के मुसन्निफ़ हैं। सो खाना जंगी जो ड्रामा है उसको लिखा है प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब ने। तो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। उसके बाद बीसवां सवाल, मसनवी सहरुल बयान का सन इशाअत क्या है? सो मसनवी सहरुल बयान का जो सन इशाअत है वो सत्रह सौ चौरासी है। तो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी। उसके बाद इक्कीसवां सवाल, यादगार गालिब के मुसन्निफ़ हैं। यादगार गालिब के जो मुसन्निफ़ हैं वो हैं हाली, अल्लामा अल्ताफ़ हुसैन हाली। उसके बाद बाईसवां सवाल, अफसाना टोबा टेक सिंह के मुसन्निफ़ हैं। सो अफसाना टोबा टेक सिंह के जो मुसन्निफ़ हैं वो हो जाएंगे सादत हसन मंटू। सो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा डी। उसके बाद तेईसवां सवाल, शेरी मजमुआ बांगे दरा के मुसन्निफ़ हैं। सो बांगे दरा के जो मुसन्निफ़ हैं वो हैं अल्लामा इकबाल। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी। देखिए अल्लामा इकबाल के और भी बहुत सारे मजमुआ कलामात हैं, जैसे अगर आप उनमें देखें जो फेमस हैं, जो ज़्यादा मशहूर हैं, पहले नंबर पे है ज़रब कलीम, दूसरे नंबर पे है बांगे दरा, तीसरे नंबर पे है बाल जिब्राइल और चौथे नंबर पे है अरमगान हिजाज़, पाँचवें नंबर पे है असरार खुदी, छठे नंबर पे है पयाम इश्क, पयाम मशरिक, सातवें नंबर पे है जावेद नामा। तो इतने सारे ये अल्लामा इकबाल के मजमुआ कलामात हैं। आ, इनको आप लोग अपनी कॉपीज़ पे लिखते रहिए। जहाँ पे एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी जा रही है, please note down that information, that is very very useful and helpful for your exam. So एक बार मैं और रिपीट कर दूँ, मजमुआ कलामात अल्लामा इकबाल, ज़रब कलीम, बांगे दरा, बाल जिब्राइल, अरमगान हिजाज़, असरार खुदी, पयाम मशरिक, जावेद नामा। उसके बाद अगला सवाल है, ख़ुद नविश्त यादों की बारात के मुसन्निफ़ हैं। सो इस किताब को जो लिखा है वो जोश मलीहाबादी ने लिखा है। सो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। उसके बाद पच्चीसवां सवाल, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के अख़बार का नाम है। सो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद दो अखबार निकालते थे, एक का नाम अल हिलाल था, दूसरे का अल बलाग। सो ये दोनों अखबार मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के हैं। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी।
उसके बाद छब्बीसवां सवाल है, प्रेमचंद का अफसाना है। सो प्रेमचंद का जो अफसाना है वो है पोस की रात। तो पोस की रात ये अफसाना प्रेमचंद का है। राइट ऑप्शन ए हो जाएगा हमारे पास। उसके बाद सत्ताईसवां सवाल, तुम मेरे पास होते हो गोया जब कोई दूसरा नहीं होता, ये शेर किस शायर का है? मोमिन खां मोमिन का बहुत ही मशहूर ये शेर है। राइट ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद अट्ठाईसवां सवाल, ड्रामा अनारकली के मुसन्निफ़ का नाम। सो अनारकली के जो मुसन्निफ़ हैं वो इम्तियाज़ अली ताज हैं। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी। उसके बाद उनतीसवां सवाल, गुबार ख़ातिर के मुसन्निफ़ का नाम क्या है? गुबार ख़ातिर के जो मुसन्निफ़ हैं वो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हैं। राइट ऑप्शन ए हो जाएगा हमारे पास। उसके बाद तीसवां सवाल, गज़ल के पहले शेर को क्या कहते हैं? सो गज़ल के पहले शेर को मतला कहा जाता है। अभी भी मैंने पीछे आप लोगों को बतलाया था। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी। और गज़ल के आखिरी गज़ल का जो सबसे आखिरी शेर होता है उसे मक्ता कहा जाता है। उसके बाद इकतीसवां सवाल, सर सैयद अहमद ख़ां की तारीख़ पैदाइश है। सर सैयद अहमद ख़ां की जो तारीख़ पैदाइश है वो सत्रह अक्टूबर अट्ठारह सौ सत्रह है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद बत्तीसवां सवाल, मजमून सर सैयद मरहूम और उर्दू लिटरेचर के मजमून निगार हैं। सो इस मजमून को लिखा है अल्लामा शिबली नोमानी ने। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी। उसके बाद तैंतीसवां सवाल, कासिद नहीं ये काम तेरा अपनी राह ले, उसका पयाम दिल के सिवा कौन ला सके, ये शेर किसका है? सो ये शेर हो जाएगा दर्द का। राइट ऑप्शन हमारे पास बनेगा डी, मीर दर्द। उसके बाद चौंतीसवां सवाल, अफसाना चौथी का जोड़ा की मुसन्निफ़ हैं। तो यहाँ पे की लिखा हुआ है, तो इसका सिंपल मतलब है कि यहाँ पे इस अफसाने की जो मुसन्निफ़ा हैं वो हमारे पास हो जाएंगी असमत चुगताई। असमत चुगताई के इसकी मुसन्निफ़ा हैं। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी। उसके बाद पैंतीसवां सवाल, तशबीब किस सिन्फ़ के अज्ज़ाए तरकीबी में शामिल है? सो तशबीब ये कसीदे के अज्ज़ाए तरकीबी में शामिल है। सो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा डी। उसके बाद छत्तीसवां सवाल, दास्तान बाग़ बहार के मुसन्निफ़ हैं। बाग़ बहार के मुसन्निफ़ हैं मीर अमन अली मीर मीर अमन देहलवी। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा ए। उसके बाद सैंतीसवां सवाल, अल्लामा इकबाल का इंतकाल कब हुआ? तो अल्लामा इकबाल का इंतकाल उन्नीस सौ अड़तीस में होता है। बी ऑप्शन राइट ऑप्शन हमारे पास बनेगा। उसके बाद अड़तीसवां सवाल, नज़्म तन्हाई के मुसन्निफ़ हैं। तन्हाई के जो मुसन्निफ़ हैं वो हो जाएंगे हमारे पास फैज़ अहमद फैज़। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा सी। उसके बाद उनतालीसवां सवाल है, आगा हश्र काश्मीरी का ड्रामा है। इनका जो ड्रामा है उसका नाम है यहूदी की लड़की। सो राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा डी। उसके बाद चालीसवां सवाल, खूजी किस नावल का किरदार है? तो ये फ़साना आज़ाद जो नावल है उसका किरदार है। राइट ऑप्शन हमारे पास हो जाएगा बी।
देखिए, JMI BA HONS URDU का ये जो एग्ज़ाम जो एंट्रेंस होना तय पाया है 2022 वाली बैच का, वो होगा आप लोगों का 21 जून 2022 को, ठीक। सो अगर आप लोग कोचिंग करना चाहते हैं, एक महीने का आपके पास टाइम है, हम लोग प्रिपरेशन करा रहे हैं, सेकंड बैच अभी हम लोगों ने स्टार्ट किया है और इसमें हम दोनों चीज़ें कवर कराएंगे, ऑब्जेक्टिव एंड सब्जेक्टिव दोनों इंशाल्लाह कवर कराएंगे। और बहुत ही रीज़नेबल फ़ीस है, बहुत ही कम फ़ीस पे पढ़ाते हैं हम बच्चों को। सो अगर आप कोचिंग का पार्ट बनना चाहते हैं तो आप मुझसे कांटेक्ट करिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर दिया हुआ है, आप मुझे कॉल करिए, उस नंबर उस नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं और कोचिंग का पार्ट बनिए और अपना एक साल ज़ाय होने से बचाइए और इसी साल सीट बुक कर लीजिए JMI BA HONS URDU के अंदर।